इस एडवेंचरस कहानी की शुरुआत होती है लिन नाम के एक आदमी को दिखाते हुए, जिसे कि उसकी लवर एसल नींद से जगा रही थी। दरअसल लिन को आज उसके साम्राज्य की एक बहुत ही बड़े राजा की यहाँ पर दावत के लिए जाना था। किंग ने तो लिन को इस दावत में अपना राइट हैंड बनने की अपॉर्चुनिटी दी होती है, इसीलिए लिन तुरंत ही उठकर उस जगह पर पहुँचने के लिए भागने लगा था। सबसे पहले लिन अपनी मदर के पास जाता है जो उस राजा की सेकंड वाइफ थी, लेकिन राजा ने तो उसे कभी अपनाया ही नहीं। लिन की मदर उससे पूछ रही थी कि तुम पूरी रात भर कहाँ गायब थे, लेकिन लिन अपनी मॉम से झूठ कह देता है कि वो चर्च के अंदर प्रे कर रहा था। हालांकि लिन की मदर को सब कुछ पता होता है, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोलती। अब लिन की मदर उसे राजा की दावत में जाने के लिए कहती है, लेकिन वो खुद इस दावत में शामिल ही नहीं होती। लिन के जाने के बाद तो उसकी मदर ने अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली थी और फिर कोई काला जादू करते हुए एक लेटर लिखा। लेटर लिखने के बाद तो लिन की वाइफ ने उसके ऊपर ग्रीन स्टैंप लगा दिया था। आखिर ये किस तरीके का काला जादू है ये तो हमें आगे ही पता चलेगा। वहीं दूसरी तरफ अब लिन राजा के दरबार में पहुंच चुका होता है। राजा तो पूरे सम्मान के साथ लिन को अपने राइट हैंड साइड में बिठाते हैं और उसे दावत स्टार्ट करने के लिए कहते हैं। लेकिन इससे पहले राजा ने लिन को अपनी बहादुरी की कोई कहानी सुनाने के लिए कही, पर यहाँ लिन बहुत ही ज्यादा डर गया था क्योंकि उसने आज तक कोई ब्रेवरी का काम ही नहीं किया होता। वो क्या कहे उसे कुछ समझता ही नहीं। लेकिन तभी अगले ही मोमेंट में राजा के महल का दरवाजा ओपन करते हुए ग्रीन नाइट आ चुका था। ग्रीन नाइट तो घोड़े पर सवार होकर राजा की वाइफ क्वीन के पास आ जाता है, लेकिन चौंकाने वाली बात ये थी कि ग्रीन नाइट के हाथ में वही लेटर था जिसे कि लिन की मॉम ने कुछ देर पहले लिखा होता है। राजा की करंट वाइफ यानी कि क्वीन जब उस लेटर को ओपन करके पढ़ने लगी तब कोई अनजान आत्मा यानी कि ग्रीन नाइट उसे पॉसेस कर लेती है। राजा की वाइफ तो ग्रीन नाइट की आवाज में बोलने लगी थी कि मैं एक क्रिसमस का खेल खेलना चाहता हूँ और इस क्रिसमस के खेल में जो भी मुझे हराने में कामयाब होगा उसे मैं अपना सबसे पावरफुल वेपन दूंगा, लेकिन विजेता को अगले क्रिसमस में ग्रीन चैपल आना पड़ेगा। अब यहाँ राजा बहुत बार सोचने के बाद डिसाइड करते हैं कि ये काम तो लिन ही कर सकता है। उन्होंने लिन को तलवार पकड़ा दी और ग्रीन नाइट के आगे कर दिया। लिन को कुछ समझता नहीं कि वो इस कंडीशन में क्या करे, इसीलिए उसने सिर्फ तलवार को अंधाधुंध घुमाना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन अच्छी बात ये हुई कि वो तलवार डायरेक्टली जाकर ग्रीन नाइट के गले पर लग जाती है, जिससे कि वो ग्रीन नाइट तुरंत ही मर गया था। यानी कि ग्रीन नाइट के शर्त के अनुसार लिन विजेता बन चुका है और अब ग्रीन नाइट का सबसे पावरफुल वेपन लिन का हो चुका है। लेकिन शर्त के अकॉर्डिंग तुम्हें नेक्स्ट क्रिसमस में मेरे साथ ग्रीन चैपल आना पड़ेगा, जहां पर फिर मैं तुम्हारी जान लूंगा। एक समय पर तो लिन को लग रहा था कि उसने सबसे बड़ी गलती कर दी। अब यहाँ धीरे धीरे समय बीतता गया। लिन तो पूरे साम्राज्य में अपने इस बहादुरी वाले काम के लिए काफी ज्यादा फेमस हो जाता है। साम्राज्य के सारे लोग तो लिन को एक बहुत ही बड़ा योद्धा मानने लगे थे।
लेकिन रियलिटी तो ये थी कि लिन को भी नहीं पता होता कि ये सारी चीजें उसके साथ क्यों हो रही हैं। उसे तो फाइटिंग के बारे में बिल्कुल नहीं पता था, पर अब वो एक योद्धा बन चुका है। धीरे धीरे समय बीतने के बाद अब क्रिसमस काफी क्लोज आ जाता है। लिन के पास तो अब राजा आकर उसे इन्फॉर्म कर रहे थे कि तुम्हें अब ग्रीन नाइट के वादे को फॉलो करना होगा, यानी कि तुम्हें ग्रीन चैपल जाकर ग्रीन नाइट से वापस फाइट करनी ही होगी, और अगर ऐसा नहीं किया गया तो शायद ग्रीन नाइट हमारे पूरे साम्राज्य पर कर्स लगा देगा। लेकिन यहाँ लिन की गर्लफ्रेंड एसल उसे लगातार मना कर रही होती है कि तुम ग्रीन चैपल मत जाओ, क्योंकि इसमें लिन की जान को बहुत ही बड़ा खतरा हो सकता था। लेकिन अब तो ये लिन की मजबूरी बन चुकी थी। साम्राज्य के सारे लोग तैयारी करने लग जाते हैं लिन को ग्रीन चैपल भेजने के लिए। लिन जाने से पहले अपनी मॉम से आखिरी बार मिलता है। लिन की मदर उसे समझा रही थी कि इस रास्ते में तुम्हें कई सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन तुम बिल्कुल भी हिम्मत मत हारना और आगे बढ़ते ही रहना। लिन की मदर ने तो उसे एक ग्रीन कलर का कपड़ा दिया और वो कहती है कि तुम इस कपड़े को अपने पास से कभी मत हटाना। देखकर ऐसा लग रहा था कि लिन की मदर ने उस कपड़े पर कुछ काला जादू किया है, जिससे कि कपड़े के अंदर रचनात्मक शक्तियां आ चुकी थीं। पर इस बात का लिन को कुछ आइडिया नहीं होता है, इसीलिए वो अपनी मदर की ब्लेसिंग्स लेकर निकल पड़ता है अपने लंबे सफर की तरफ। अब यहाँ कई घंटों तक लगातार आगे चलते हुए लिन एक बैटल फील्ड में आ चुका था। ये कोई आम बैटल फील्ड नहीं बल्कि बड़ी बड़ी सेनाओं के बीच लड़े जाने वाली जमीन होती है। वहां पर तो अभी भी कई सारे सोल्जर्स की डेड बॉडीज पड़ी हुई थी। अब लिन जैसे ही थोड़ा आगे बढ़ा तब उसे एक लड़का दिखाई देता है। लिन ने तो उस लड़के से ग्रीन चैपल जाने का रास्ता पूछ लिया। वो लड़का लिन को ग्रीन चैपल का रास्ता तो बता देता है, लेकिन इसके बदले उसे कुछ रिवॉर्ड चाहिए था। लिन ने तो तुरंत ही एक सिक्का उस लड़के की तरफ फेंक दिया, जिससे कि वो लड़का भी काफी खुश हो जाता है और वहां से चला जाता है। पर जब लिन आगे बढ़ते हुए एक घने जंगल के अंदर पहुंचा तभी उसके ऊपर कुछ डाकू हमला कर देते हैं। लिन को तो उस जगह पर वही लड़का दिखाई दिया जिससे कि उसने ग्रीन चैपल का रास्ता पूछा होता है। वो लड़का तो लिन के पास आकर कह रहा था कि मैंने तुम्हें जानबूझकर गलत रास्ता बताया जिससे कि हम तुम्हारे पास मौजूद सारी की सारी चीजें हड़प लें। अब उस लड़के के सारे दोस्त लिन के सामान को चेक करने लग जाते हैं। तभी उन्हें ग्रीन नाइट द्वारा दिया गया वो खतरनाक वेपन दिखाई दिया। देखने पर शायद पता चल रहा था कि उस लड़के को इस वेपन की पावर्स के बारे में सब कुछ पता है, इसीलिए अब उसने लिन के सारे सामान को छोड़ दिया और ग्रीन नाइट के उस हथियार को लेकर वहां से चला गया। उन लोगों ने तो बुरी तरीके से लिन के हाथ पैर बांध दिए थे, यानी कि लिन उस जगह से अब भाग ही नहीं सकता था। कई घंटों के बाद भी उस घने जंगल के अंदर कोई मदद के लिए आता ही नहीं है। चौंकाने वाली बात थी कि अब हमें लिन का स्केलेटन दिखाया जाता है जो वहीं पर फंसा होकर मारा जा चुका था। लेकिन ये सब लिन की एक इमेजिनेशन होती है। उसे लग रहा था कि अगर वो इस जगह से जल्द से जल्द ना निकला तो शायद फ्यूचर में जाकर उसकी हालत स्केलेटन वाली हो जाएगी, इसीलिए वो पूरी कोशिश करने लगा अपने आप को छुड़ाने के लिए। लिन तो अब किसी भी तरीके से अपनी तलवार के पास पहुंचकर हाथ पैर में बंधे हुए रस्सी को काट देता है, जिससे कि वो अब आजाद हो गया था।
लिन तो तुरंत ही अब उस डायरेक्शन की तरफ जाने लगा जहां पर वो लड़का उसके वेपन को लेकर गया होता है। इतने घने जंगल में उसे कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा था, पर अब कई देर तक इसी तरीके से चलते रहने के कारण लिन को एक झील दिखाई देती है जिसके ठीक साइड में एक छोटा सा घर मौजूद था। लिन तो बिना कुछ सोचे समझे उस घर के अंदर चला जाता है। अंदर जाने के बाद भी उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। अब इतने लंबे सफर के बाद लिन काफी ज्यादा थक जाता है, इसीलिए वो वहीं पर सो गया। कुछ देर के बाद उसी घर के अंदर विनी नाम की एक लड़की आती है। लिन तो उठकर उस लेडी से माफी मांग रहा था कि मैं गलती से यहाँ पर आ गया और बहुत ज्यादा थके रहने के कारण मैं यहीं पर सो गया। विनी इतनी छोटी बात के लिए लिन को कुछ कहती नहीं, लेकिन डरावनी बात तो ये होती है कि वो उड़ते हुए लिन के पास आ रही थी। लिन तुरंत ही समझ गया कि विनी कोई इंसान नहीं है बल्कि वो तो एक आत्मा है। विनी लिन को अपने बारे में बताने के लिए झील की तरफ लेकर चली आई थी। विनी कहती है कि कुछ समय पहले एक बहुत ही खतरनाक राजा ने मुझ पर हमला करने की कोशिश की थी। वो तो मेरे साथ गलत काम करना चाहते थे, लेकिन मैंने फिर भी उनका विरोध किया, जिसकी वजह से उन्होंने अपने सैनिकों को बोलकर मुझे जान से मरवा दिया। अब यहाँ विनी लिन से एक मदद मांगती है कि मुझे मुक्ति तभी मिलेगी जब तुम झील के अंदर मौजूद मेरे स्केलेटन को बाहर लेकर आओगे। अब लिन को तो किसी भी तरीके से विनी की मदद करनी ही है क्योंकि उसने एक रात उसके घर में गुजारी थी। लिन तो अब बिना डरे झील की गहराई में चला गया था। बहुत ज्यादा ढूंढने के बाद उसे एक स्केलेटन मिल ही जाता है, इसीलिए अब वो विनी का स्केलेटन लेकर ऊपर आ चुका था। पर विनी तो लिन को कहीं भी दिखाई नहीं देती। उसे थोड़ी दूर पर एक फॉक्स दिखाई देता है जो लगातार उसे घूर रही थी। इसी फॉक्स को लिन ने बहुत पहले भी देखा था, लेकिन लिन बिल्कुल भी नहीं समझ पाता कि आखिरकार इसका कनेक्शन कैसे है। लिन तो अब स्केलेटन को लेकर घर के अंदर आ चुका था। तभी उसने देखा कि बेड पर जहां वो सोया था उस जगह पर विनी के स्केलेटन के बाकी पार्ट्स मौजूद थे। तभी लिन ने जैसे ही नीचे की तरफ देखा तब वहां विनी का सर मौजूद था, जो उससे कह रहा होता है कि ग्रीन नाइट से तुम बच कर रहना, वो जरूर तुम्हारे पहचान में से कोई है जो तुम्हारा बुरा चाहता है। लिन ने तो अब विनी के हेड को बाकी स्केलेटन के साथ लगा दिया, जिससे कि विनी को पूरी तरीके से मुक्ति मिल जाती है। अब लिन ने देखा कि उसी जगह पर ग्रीन नाइट का वो खतरनाक वेपन है जिन्हें कि कुछ समय पहले उन बदमाश लड़कों ने चुरा लिया था। यानी कि अब लिन के पास उसका खतरनाक वेपन भी मौजूद है, जिसे कि वो तुरंत ही लेकर अपने सफर की तरफ निकल पड़ता है। लिन की डेस्टिनेशन अभी बहुत ज्यादा दूर थी, लेकिन उसे किसी भी तरीके से पहुंचना ही होगा, इसीलिए वो बिना खाने पीने की परवाह किए आगे बढ़ता ही रहता है। थोड़े टाइम के अंदर ही अंदर वो एक पहाड़ी वाले इलाके में आ गया था जहां एक बड़ी सी गुफा होती है। वो तो उस गुफा के अंदर थोड़ा रेस्ट करने के लिए चला गया। लिन तो अब उस बहुत ही बड़े गुफा के अंदर आराम करने चला गया था, लेकिन तभी वो उसी फॉक्स को देखता है जो लगातार उसका पीछा करते आ रही थी। ये फॉक्स तो शुरुआत से ही लिन के साथ रह रही थी और उसे फॉलो कर रही थी। लिन भी अब उस गुफा में रहकर फॉक्स को अपने पास बुलाता है, जिससे कि कुछ ही देर में उन दोनों के बीच दोस्ती हो गई थी। यानी कि अब वो फॉक्स हमेशा लिन के साथ ही रहेगी। अब थोड़ी देर तक रेस्ट करने के बाद लिन निकल चुका था अपने आगे के सफर के लिए। वो फॉक्स भी लिन के साथ ही मौजूद होती है जो लगातार आगे बढ़ती जा रही थी। अब लिन लगातार चलते हुए उस जगह पर आ जाता है जहां बहुत ही बड़े बड़े इंसान मौजूद थे।
ये किसी अटैक ऑफ टाइटन जैसा सीन लग रहा होता है जहां बहुत ही बड़े बड़े टाइटन्स घूम रहे थे। लिन तो उन सारे टाइटन्स को बुलाकर ये कह रहा था कि मुझे अपने बॉडी पर बिठाकर आगे लेकर चलो। वो टाइटन्स इस बात से मानकर अपना हाथ भी बढ़ाने लगते हैं, लेकिन तभी वो फॉक्स पता नहीं क्यों सामने आकर उन पर चिल्लाने लगी थी, जैसे कि उसे पता चल गया हो कि इन सारी चीजों में बहुत ही ज्यादा खतरा है और वो किसी भी तरीके से लिन को प्रोटेक्ट करना चाहती है। फॉक्स के लगातार चिल्लाते ही वो सारे के सारे टाइटन्स वहां से दूर चले गए थे। लिन भी समझ जाता है कि जरूर इसके पीछे कोई रीजन होगा, इसीलिए ये फॉक्स मुझे प्रोटेक्ट करना चाहती है। अब यहाँ पर वो दोनों लगातार आगे बढ़ते हुए एक बहुत ही बड़ी पैलेस की तरफ आ गए थे। लिन ने सोचा कि इस पैलेस के अंदर जाकर वो कुछ रात बिता सकता है। वो जैसे ही अंदर गया तभी वहाँ एक राजा दिखाई देता है जो लिन को बिठाकर उससे कुछ बातें कर रहा था। राजा ने तो लिन की बहादुरी की बहुत सारी कहानियां सुनी थी और उन्हें ये भी पता था कि लिन ने ग्रीन नाइट को भी हराया है। अब वो राजा लिन को कुछ दिखाना चाहता था, इसीलिए वो उसे कमरे के अंदर लेकर चला गया। वहां पर तो राजा की मदर मौजूद थी जिनकी आंखों पर पट्टी बंधी होती है, लेकिन चौंकाने वाली बात ये हुई कि राजा की जो वाइफ थी वो सेम टू सेम लिन की गर्लफ्रेंड एसेल जैसी दिख रही थी। लिन तो कुछ समझ ही नहीं पाता कि आखिर ये चीजें कैसे पॉसिबल हैं। अब राजा अपनी पूरी फैमिली के साथ लिन को डिनर करने का इनविटेशन देते हैं। लिन उनके साथ बैठकर खाना भी खाने लगा, पर यहाँ राजा की जो वाइफ थी वो लगातार लिन को ही देखते जा रही होती है, यानी कि वो पूरी तरीके से अब लिन की तरफ अट्रैक्ट हो चुकी थी। लिन ने राजा से कहा कि मुझे जल्द से जल्द ग्रीन चैपल पहुंचना ही होगा, पर राजा इसका जवाब देता है कि ग्रीन चैपल यहाँ से ज्यादा दूर नहीं है, लेकिन क्रिसमस आने में अभी भी पांच दिन का समय बचा हुआ है, इसीलिए जब क्रिसमस का समय बहुत ही ज्यादा क्लोज आ जाएगा तब तुम यहाँ से चले जाना, लेकिन तब तक तुम इस जगह पर रुककर आराम कर सकते हो। लिन ने भी राजा के ऑफर को एक्सेप्ट कर लिया था। अब यहाँ लिन जब अपने कमरे में मौजूद होता है तब राजा की वाइफ उसके सामने आ चुकी थी। दरअसल राजा की वाइफ तो लिन के साथ फिजिकली क्लोज आना चाहती थी और उसके साथ संबंध बनाना चाहती थी, लेकिन लिन का तो ये सारी चीजों से कोई भी लगाव नहीं होता। राजा की वाइफ लिन के पास आकर उसे किस करने के लिए कहती है, लेकिन लिन ने उनका अपमान ना करते हुए उनके गाल पर किस कर लिया था। अब राजा की वाइफ लिन के गले में एक लॉकेट देखकर पूछती है कि आखिर ये किसने दिया है। लिन थोड़ा घबराते हुए बताता है कि इसे मैंने ही बनाया है, लेकिन सच्चाई ये थी कि इस लॉकेट को लिन की गर्लफ्रेंड एसेल ने गिफ्ट किया था। अब यहाँ राजा की वाइफ लिन को फिजिकली इंटीमेट होने के लिए कहती है, जिसके बदले वो लिन का ग्रीन कपड़ा दे देगी। ये वही कपड़ा था जिसे कि लिन की मॉम ने उसे सफर पर निकलने से पहले दिया होता है और बदकिस्मती से बीच रास्ते में उन लड़कों ने ये कपड़ा चुरा भी लिया था। लिन को तो वो कपड़ा किसी भी कीमत पर चाहिए होता है, इसीलिए वो ट्राई करने लगा था राजा की वाइफ की हर ख्वाहिश पूरी करने के लिए, लेकिन लिन उन सारी चीजों को भी अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाता।
राजा की वाइफ तो थोड़ा सा डिसअपॉइंट होकर वहां से चली गई थी। तभी लिन की नजर राजा की वाइफ पर पड़ती है, जिन्होंने अपनी आंखों पर पट्टी बांधी थी। लिन इस बात से बहुत ही ज्यादा डर गया और अपना सबसे पावरफुल वेपन लेकर वहां से भागने लगा। वो तो डायरेक्टली पैलेस से बाहर निकलकर जंगल की तरफ चला जाता है। पर थोड़ी दूर आगे बढ़ने के बाद लिन के सामने अब राजा आ चुका था, जो लिन को कहता है कि मेरे पास तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। राजा ने तो एक झोली के अंदर से वही फॉक्स को बाहर निकाल दिया था। फॉक्स तो डायरेक्टली लिन के पीछे आकर छुप जाती है। लिन को इस बात का गुस्सा आ रहा था कि उसने राजा की वाइफ की कही गई सारी चीजें की, लेकिन फिर भी वो उसे ग्रीन कपड़ा दे ही नहीं रहे हैं। राजा तो अब बिना कुछ कहे वहां से चला जाता है। लिन को तो अब किसी भी तरीके से ग्रीन चैपल पहुंचना था, इसीलिए वो फॉक्स के साथ लगातार घने जंगल के बीच आगे बढ़ता ही रहता है। अब रास्ते में लिन को एक छोटा सा समुद्र दिखाई देता है, जहां पर एक नाव रखी गई थी। लिन तो अब उस नाव की तरफ लगातार बढ़ने लगा था, तभी अचानक फॉक्स उसके सामने आकर जोर जोर से चिल्लाने लग जाती है। अब तो वो फॉक्स लिटरली बोलने लगी थी और वो ये कहती है कि इस नाव से तुम बिल्कुल मत जाना, क्योंकि इस रास्ते से आगे जाने के बाद तुम्हारी बहुत ही बुरी तरीके से मृत्यु हो जाएगी। लेकिन लिन को किसी भी तरीके से ग्रीन नाइट के वादे को पूरा करना होगा और ग्रीन चैपल पहुंचना होगा, इसीलिए वो अब फॉक्स को डराकर वहां से भगा देता है। लिन तो अब नाव पर बैठकर लगातार समुद्र का सफर तय करते हुए ग्रीन चैपल भी पहुंच गया था। वो जब थोड़ा और आगे जाता है तब ग्रीन नाइट सोया हुआ था, क्योंकि अभी भी क्रिसमस आने में एक दिन बाकी है, इसीलिए अब लिन वहीं पर रुककर एक दिन गुजरने का इंतजार करने लगता है। उसने तो ग्रीन नाइट द्वारा दिए गए खतरनाक वेपन को सामने रख दिया। अगले दिन जब क्रिसमस का समय आ चुका था तब ग्रीन नाइट जिंदा हो जाता है। उसने तो अपने दिए गए उस खतरनाक वेपन को उठा लिया और लिन को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ने लगा। ग्रीन नाइट तो लिन से कहता है कि एक साल पहले क्रिसमस के टाइम पर मैं तुम्हारे सामने झुका था और अब यहाँ तुम्हारी बारी है। लिन सर के मुताबिक अपना सर ग्रीन नाइट के सामने झुका देता है, लेकिन ग्रीन नाइट के वार करने से पहले ही लिन वहां से डर कर भाग चुका था, क्योंकि वो इस तरीके से अपनी जिंदगी की कुर्बानी नहीं देना चाहता। वो तुरंत ही अपने घोड़े पर सवार होकर साम्राज्य में वापस आ जाता है। लिन तो सीधा अपनी मदर के पास आ गया था, जो उसके जख्मों का इलाज कर रही थी। जिसके बाद लिन अपनी लवर एसेल से भी मिलने गया और वो दोनों इतने समय बाद मिलकर काफी ज्यादा खुश होते हैं और फिजिकली इंटीमेट भी होते हैं। कुछ समय के अंदर ही अंदर उस साम्राज्य के राजा की मृत्यु हो चुकी थी, जिसके बाद उनके राइट हैंड यानी कि लिन को ही उस जगह का राजा बना दिया गया था। पूरे साम्राज्य की नई सत्ता हाथ में आने पर लिन थोड़ा सा घमंडी हो चुका था। वो तो एसेल से अपना एक बच्चा पैदा करता है और उस बच्चे को अपने पास रख लेता है, लेकिन लिन ने तो एसेल को एक्सेप्ट ही नहीं किया होता। लिन ने तो उसके अगले ही दिन एक बहुत ही ब्यूटीफुल राजकुमारी से शादी कर ली होती है, क्योंकि उसका मानना था कि हमारे राजघराने में वही वंश आगे बढ़ना चाहिए जिनका स्तर बाकी लोगों से बहुत ही ज्यादा ऊपर हो। अब यहाँ लिन ने जो एसेल से बेटा पैदा किया था वो अब काफी बड़ा हो चुका होता है। लिन तो जानबूझकर अपने बेटे को युद्ध कलाएं सिखाता था और उन्हें युद्ध में लेकर जाता था, और इसीलिए एक घमासान युद्ध के दौरान लिन के बेटे की मौत हो चुकी होती है। लिन तो वो युद्ध भी पूरी तरीके से हार चुका था, इसीलिए जब वो अपने साम्राज्य में वापस लौटता है तो सभी लोग उसे बुरा भला कहने लगे थे। पूरी जनता तो अब चाहती नहीं कि लिन उनका राजा बनकर रहे।
सभी लोगों के बीच में एसल खड़ी होकर देख रही थी और उसे काफी मजा आ रहा था। उसे लग रहा था कि लिन ने उसके साथ जो भी किया वो उसे वापस मिल रहा है। अब तो धीरे धीरे लिन के हाथ से उसकी सत्ता छूटने लगी थी। थोड़े ही समय में लिन की दूसरी वाइफ से उसकी एक बेटी होती है, लेकिन लिन का साम्राज्य पर से अपना हाथ फिसलने के कारण उनकी सैनिक बल भी काफी कम हो गया था, जिससे कि उन्हें पता चलता है कि विरोधी साम्राज्य की बहुत ही बड़ी सेना उन पर हमला करने के लिए आगे बढ़ रही है। इसीलिए अब लिन की पूरी की पूरी फैमिली उसे वहीं पर छोड़कर कहीं दूर निकल गई थी, यानी कि लिन अंत में एकदम अकेला था। उसे अपनी गलती का पूरी तरीके से एहसास होता है। यहाँ पर लिन ने अभी तक अपनी मदर द्वारा दिए गए उस कपड़े को पहना था, पर लिन अब उस कपड़े को जाकर निकाल देता है, जिसके तुरंत ही बाद लिन का सर कटकर अलग हो गया था, यानी कि वो तुरंत ही मर जाता है। पर अचानक लिन तभी होश में आ जाता है और उसकी आंखें खुल जाती हैं। दरअसल वो तो अभी भी उसी जगह पर मौजूद था जब ग्रीन नाइट वेपन की मदद से उसे जान से मारने वाला होता है। वो तो ये सारी पॉसिबिलिटीज इमेजिन कर रहा था। लिन को इतना तो पता चल गया था कि अगर वो ग्रीन नाइट से बचकर वापस भाग जाएगा तब उसके साथ और भी बहुत ज्यादा बुरी चीजें होंगी, इसीलिए वो अब ग्रीन नाइट के सामने ही अपनी मदर द्वारा दिए गए कपड़े को निकाल देता है। इसके बाद लिन ने ग्रीन नाइट से कहा कि अब तुम मुझे जान से मार सकते हो, मैं तो इस मौत के लिए रेडी हूँ। चौंकाने वाली बात होती है कि अब ग्रीन नाइट लिन को मारता ही नहीं। वो तो लिन से कह रहा था कि तुम सच में एक बहुत ही बड़े योद्धा हो, तुम्हारे अंदर जरा भी डर नहीं है और तुम आगे चलकर बड़े बड़े कारनामे करोगे। जिसके बाद ग्रीन नाइट लिन को यहाँ से सही सलामत चले जाने के लिए कहता है। दरअसल ये सारा खेल लिन की मदर ने किया था, क्योंकि वो चाहती थी कि उसका बेटा जो अभी लापरवाह है वो आगे चलकर एक बहुत ही अच्छा योद्धा बने और उसे अपने काम के ऊपर प्राउड हो। इसीलिए लिन की मदर ने कहानी की शुरुआत में अपना काला जादू करके उस लेटर को राजा के पास भिजवाया था, यानी कि वो ग्रीन नाइट भी एक तरीके से उनकी ही जादू की वजह से बना होता है, जो लिन को सिर्फ उसकी अहमियत और अच्छा योद्धा बनाने के लिए था। लिन जब अपने साम्राज्य में वापस लौटता है तब राजा के मरने के बाद उसे राजगद्दी मिल गई थी, पर अब लिन को पता था कि उसे क्या करना है और क्या नहीं। वो तो अब एक सबसे अच्छा राजा बनने का डिसीजन लेता है। और इसी के साथ हमारी ये एडवेंचरस कहानी यहीं पर खत्म हो चुकी थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर देना। मिलते हैं इसी तरीके की मजेदार वीडियोस में, तब तक के लिए बाय बाय।